हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप आज हम करेंगे क्लास फूर चैप्टर नाइन हिंदी स्वतंतरता की ओर लेसन का नाम है स्वतंतरता की ओर चलिए करते हैं लेसन धनी को बता था कि आश्रम में कोई बड़ी योजना बन रही है पर उसे कोई कुछ ना बताता वे सब समझते हैं कि मैं नो साल का हूँ इसलिए मैं बुद्धु हूँ पर मैं बुद्धु नहीं हूँ धनी मन ही मन बड़ बड़ाया धनी और उसके माता पिता बड़ी खास जगए में रहते थे एहमदा अबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में जहां पूरे भारत से लोग रहने आते थे गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंतरता के लिए लड़ रहे थे जब वे आश्रम में ठहरते तो चर्खों पर खादी का सूथ कातते भजन गाते और गांधी जी की बातें सुनते साबरमती में सबको कोई न कोई काम करना होता खाना पकाना बरतन धोना कपड़े धोना कुएं से पानी लाना गाय और बक्रियों का दूध दूना और सबजी उगाना धनी का काम था बिन्नी की देखवाल करना बिन्नी आश्रम की एक बक्री थी धनी को अपना काम पसंद था क्योंकि बिन्नी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी धनी को उससे बाते करना अच्छा लगता था उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिला कर उसके बरतन में पानी डालते हुए बोला, कोई बात जरूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैट कर बाते करते हैं, कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूँ बिन्नी ने घास चबाते हुए सिर हिलाया, जैसे की वे धनी की बात समझ रही हो, धनी को भूख लगी, पूदती फांधती बिन्नी को लेकर वे रसोई घर की तरफ चला, उसकी माँ चूला फूख रही थी और कमरे में धुआ भर रहा था पहले की जमाने में चूला हुआ करता था, चूले को जलाते से तब उसके बाद खाना बनता था इसलिए उसकी मम्मी क्या कर रही थी? चूला फूख रही थी और कमरे में चूला फूखने से क्या हो गया था? धुआ भर गया था अम्मा क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं? उसने पूछा, खांसते हुए मा बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं यात्रा? कहां जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया, समुद्र के पास कहीं? अब सवाल पूछना बंद करो, और जाओ यहां से धनी अम्मा जरा गुस्से से बोली, पहले मुझे खाना पका दो, धनी सबजी की क्यारियों की तरफ निकल गया, जहां बूढ़ा बिंदा आलुखोद रहा था बिंदा चाचा धनी उनके पास बैठ गया, आप भी यात्रा पर जा रहे हैं क्या? बिंदा ने सिर्फ हिला कर मना कर दिया, मना किया उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावले होकर पूछा, कौन जा रहे हैं? कहा जा रहे हैं? क्या हो रहा है? बिंदा ने खोधना रोक दिया और कहा, तुम्हारे सब सवालों के जवाब दूँगा, पर पहले इस बकरी को बांधो, मेरा सारा पालक चबा रही है धनी बिंदी को खीच कर ले गया और पास के निवू के बेड़ से बांध दिया फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया गांधी जी और उनके कुछ साथी कुछ रात में पैदल चलते हुए दांडी नाम की जगे पर समुद्र के पास पहुँचेंगे गामों और शेहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे दांडी पहुँचकर वे नमक बनाएंगे नमक? धनी चोपकर उठ बैठा नमक क्यों बनाएंगे? वह तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है हाँ मुझे मालूम है बिंदा हसा पर महात्मा जी की एक योजना है यह तो तुम्हे पता ही है कि वहे किसी बात के विरोध में यात्रा करते हैं या जुलूस निकालते हैं है न? हाँ बिल्कुल जही मैं जानता हूं वे बृटिश सरकार के खिलाफ सत्यागरा के जुलूस निकालते हैं जिससे की उनके खिलाफ लड़ सकें और भारत स्वतंत्र हो जाए पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं यह तो समझदारी वाली बात नहीं है बिल्कुल धनी क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है कर मिन्स टेक्स अच्छा धनी है रांद है गया नमक की जरूरत सभी को है इसका मतलब है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी यह कर देता है कर मिन्स टेक्स देता है बिन्दा चाचा ने आगे समझाया लेकिन यह तो सरासर अन्याय है धनी की आँखों में गुस्सा था हाँ यह अन्याय है इतना ही नहीं भारतिये लोगों को नमक बनाने की मना ही है महादमा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कर मिन्स टेक्स हटाने को कहा पर उन्होंने यह बात ठुकरा दी इसलिए उन्होंने निश्चे किया कि वे दांडी चल कर जाएंगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएंगे एक महिने तक पैदल चलेंगे धनी सोचकर परिशान हो रहा था गांधी जी तो ठक जाएंगे वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते क्योंकि यदि वे इस लंबी यात्रावर दांडी तक पैदल जाएंगे तो यह ख़बर फैलेगी अखबारों में फोटो छपेंगी रेडियो पर रिपोर्ट जाएगी और पूरी दुनिया के लोग यह जान जाएंगे कि हम अपनी स्वतंदरता के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए यह बड़ी शर्म की बात होगी गांदी जी बड़े ही अकलमंद है है ना धनी की आँखें चमकी बिंदा ने हसकर कहा हाँ वह तो है ही दुपैर को जब आश्रम में थोड़ी शामती चाई धनी अपने पिता को ढूणने निकला वह एक पेड़ के नीचे बैठकर चर्खा कात रहे थे पिता जी क्या आप और अम्मा दांडी आत्रा बर जा रहे हैं धनी ने सीधे काम की बात पूछी मैं जा रहा हूँ तुम और अम्मा यहीं रहोगे मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ बिकार की बात मत करो धनी तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे आश्रम के नोजवान ही जा रहे हैं धनी ने हट पकड़ली हट में जिद पकड़ली मैं नो साल का हूँ और आप से तेज दोड सकता हूँ धनी के पिता ने चर्खा रोक कर बड़े धीरत से समझाया सिर्फ वे लोग जाएंगे जिने महात्मा जी ने खुद चुना है ठीक है मैं उन्हीं से बात करूँगा वह जरूर हां कहेंगे धनी खड़े होकर बोला और वहां से चल दिया गांधी जी बड़े वियस्त रहते थे उन्हें अकेले पकड़ पाना असान नहीं था पर धनी को वह समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा रोध सुभव आश्रमे पैदल खूमते थे अगले दिन जैसे ही सूरज निकला धनी बिस्तर छोड़ कर गांधी जी को ढूणने निकला वे गोशाला में गायों को देख रहे थे फिर वे सबजी के बगीचे में मटर और बंद गोभी देखते हुए बिंदा से बात करने लगे धनी और बिंदी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे अंत में गांधी जी अपनी जोपड़ी की ओर चले परामदे में चर्खे के पास बैटकर उन्होंने धनी को पुकारा यहां आओ बेटा धनी दोड़कर उनके पास पहुँचा बिंदी भी साथ में कूदती हुई आई तुम्हारा क्या नाम है बेटा धनी बापू धनी बापू और यह तुम्हारी बकरी है जी हां यह मेरी दोस्त बिंदी है जिसका दूद आप रोज सुब़ पीते हैं धनी गर्व से मुस्कुराया मैं इसकी देखभाल करता हूँ बहुत अच्छा गांधी जी ने हाथ हिला कर कहा अब यह तो बताओ धनी कि तुम और बिंदी सुबह से मेरे पीछे क्यों गूम रहे हो मैं आप से कुछ पूछना चाहता था धनी थोड़ा घबराया क्या मैं आपके साथ दांडी चल सकता हूँ हिम्मित करके उसने कह डाला गांधी जी मुस्कुराये तुम अभी छोटे हो बेटा दांडी तो बहुत दूर है सिर्फ तुमारे पिता जैसे नोजवान ही मेरे साथ चल पाएंगे पर आप तो नोजवान नहीं है धनी बोला आप नहीं थक जाएंगे मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ कांधी जी ने कहा मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ धनी भी अड़ गया हाँ ठीक बात है कुछ सोचकर कांधी जी बोले मगर एक समस्या है अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा इतना चलने के बाद मैं तो कमजोर हो जाओँगा इसलिए जब मैं वापस आओँगा तो मुझे खूब सारा दूद पीना पड़ेगा जिससे की मेरी ताकत लोट आए यह बात तो ठीक है बिन्नी तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ धनी ने प्यार से बिन्नी का सिर सहलाया और सिर्फ मैं जानता हूँ की से क्या पसंद है बिलकुल सही तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखबाल करोगे कांधी जी प्यार से बोले जी हाँ करूँगा धनी बोला बिन्नी और मैं आपका इंतजार करेंगे यह किसने लिखा है सुभद्रा, सेन, गुपता, अनुवाद, मनीशा, चोधरी बच्चों आपको यह लैसन समझ में आया होगा चलिए अब मिलते हैं हमारी नई वीडियो के साथ ओके बाई बच्चों किसे इन आपको यह लोगास आपको यह लोगास झाल झाल